नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋचा सिन्हा ek Biharin और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए। माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मकर संक्रांति से संबंधित। मकर संक्रांति हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है और ये भारत के हर राज्य में अलग-अलग तरीके से और अलग-अलग नामों से मनाया जाता है। आज हम बात करेंगे इस साल यानी 2019 में हमें मकर संक्रांति किस दिन मनाना है, 14 जनवरी को या 15 जनवरी को। मकर संक्रांति के दिन दान, स्नान और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, मकर संक्रांति के दिन किसकी पूजा की जाती है और इसका महत्व क्या है, मकर संक्रांति के दिन पूजा की विधि क्या है और हमें इन, इन चीज़ों का दान करना चाहिए। तो देखते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर लीजिए और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो LIKE भी कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ SHARE कर दीजिए और ये बिल्कुल फ्री है। दोस्तों पौष मास के शुक्ल पक्ष में मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। इस दिन सूर्य धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं। इसी दिन से सूर्य उत्तरायण हो जाता है। शास्त्रों में उत्तरायण की अवधि को देवी देवताओं का दिन और दक्षिणायन को देवताओं की रात के तौर पे मनाया जाता है। मकर संक्रांति के दिन दान, स्नान, तप, जप और अनुष्ठान का विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार इस अवसर पर किया गया दान 100 गुना अधिक होकर के प्राप्त होता है। मकर संक्रांति के दिन घी और कंबल के दान का भी विशेष महत्व माना गया है। इस त्योहार का संबंध केवल धार्मिक ही नहीं है, बल्कि इसका संबंध ऋतु परिवर्तन और कृषि से भी है। दोस्तों वैसे तो मकर संक्रांति हर साल 14 जनवरी को मनाई जाती है, पर इस साल ये मनाई जाएगी 15 जनवरी को, क्योंकि मकर संक्रांति तभी मनाई जाती है जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। और इस साल 14 जनवरी को रात के आठ बज के पाँच मिनट तक सूर्यदेव धनु राशि में ही रहने वाले हैं और ये मकर राशि में प्रवेश करेंगे आठ बज के छः मिनट पे रात को। तो इसलिए हम इस साल मकर संक्रांति का पर्व मनाएंगे 15 जनवरी को। दोस्तों 15 जनवरी को सुबह सात बज के अट्ठारह मिनट से नौ बज के दो मिनट तक महापुण्यकाल मुहूर्त है। ये मुहूर्त बहुत ही अच्छा है। इस दौरान आप पूजा, दान और स्नान करिए, उसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा फल प्राप्त होगा। परंतु नहीं कर पाते हैं तो भी पुण्यकाल मुहूर्त है। आपको सात बज के अट्ठारह मिनट से बारह बज के तीस मिनट तक ये पाँच घंटे ग्यारह मिनट का मुहूर्त है और इस दौरान आप अपना पूजा, स्नान और दान कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा मुहूर्त है और इसका भी बहुत ही शुभ फल प्राप्त होता है। दोस्तों आप जानेंगे कि मकर संक्रांति के दिन हमें पूजा किस प्रकार करनी चाहिए, हमें किन चीजों का दान करना चाहिए और हमें पूजा किसकी करनी चाहिए। दोस्तों मकर संक्रांति के त्योहार का संबंध प्रकृति, ऋतु परिवर्तन और कृषि, इन सब चीज़ों से है। क्योंकि ये तीनों चीज़ें जीवन का आधार हैं, इसलिए इसे महापर्व कहा जाता है। ज्योतिष के अनुसार सूर्य को आत्मा का कारक माना जाता है। व्यक्ति की कुंडली में सूर्य लग्न, नवम और दशम का नैसर्गिक कारक ग्रह होता है। आरोग्य, साहस, नेतृत्व, राज लाभ, पैतृक संपत्ति, पिता का सुख, धर्म और कर्म क्षेत्र इत्यादि को प्रभावित करने वाला यह प्रमुख ग्रह माना जाता है। सूर्य एक माह तक एक ही राशि में रहता है और इस अवधि में विभिन्न राशियों पर शुभ अशुभ फल देते हैं। सूर्य का मकर राशि में प्रवेश करना मकर संक्रांति कहलाता है। पुराणों में कहा गया है कि सूर्य के मकर राशि में होने से मृत्यु को प्राप्त व्यक्ति की आत्मा को भी मोक्ष प्राप्त होता है। पद्म पुराण के अनुसार मकर संक्रांति के दिन किया गया दान, जप अक्षय फल देने वाला और पाप नाशक होता है। तो इसलिए मकर संक्रांति के दिन मुख्य रूप से सूर्य देव की पूजा की जाती है। अब हम जान लेते हैं कि हमें उस दिन करना क्या है। मकर संक्रांति के दिन प्रातःकाल उठकर नित्य कर्म करने के बाद तिल मिश्रित जल से स्नान किया जाता है। घर के हर सदस्य को सुबह सबसे पहले स्नान करना चाहिए और अगर नहाने के पानी में आप किसी पवित्र नदी या तीर्थ स्थल से लाए हुए जल को मिला लें तो ये बहुत ही बढ़िया है। और अगर ये संभव ना हो सके तो आप नहाने के पानी में दूध दही का मिश्रण भी मिला सकते हैं। इसके बाद नहाने के उपरांत आप स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अगर कपड़े लाल रंग के हों तो उत्तम है, क्योंकि सूर्य का रंग भी लाल माना जाता है। अब पूजा स्थल को शुद्ध कर लें। भूमि पर चंदन से कर्णिका सहित अष्टदल कमल बनाएं। कमल पर सूर्य देव का आवाहन करने के लिए उन्हें स्थापित करें। हाथ में अक्षत लेकर सूर्य मंत्र का उच्चारण करें। लकड़ी के पट्टे पर ही सूर्य देव का चित्र को स्थापित करें। अक्षत, चंदन, धूप, दीप, पुष्प, नैवेद्य आदि से सूर्यदेव की पूजा करें और सूर्य भगवान को अर्घ दें। अर्घ देते समय सूर्य मंत्र का जप करें। ओम सूर्याय नमः या फिर ओम घृणी सूर्याय नमः। दोस्तों, इस दिन पूजा अर्चना करके भगवान को तिल और गुड़ से बने सामग्री का भोग लगाना चाहिए। इस दिन पेड़ पौधों के पूजन का भी बहुत ही महत्व माना गया है और साथ ही गाय और भैंस के दूध निकालने के कार्य से बचना चाहिए। इस दिन सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए सूर्य के आदित्य हृदय स्तोत्र, सूर्याष्टक या सूर्य के बीज मंत्र का जप करना चाहिए। साथ ही दान का भी बहुत महत्व है, तो इस दिन गेहूं, गुड़, देसी घी, लाल पुष्प, तांबा, तिल से बने पकवान, माणिक्य आदि का दान करना चाहिए। मकर संक्रांति में चावल, गुड़, उड़द, तिल आदि चीज़ों को खाने में शामिल किया जाता है, क्योंकि यह पौष्टिक होते हैं, साथ ही शरीर को गर्माहट देते हैं। इस दिन ब्राह्मणों को अनाज, वस्त्र, ऊनी कपड़े, फल आदि का दान करने से शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलती है। दीर्घायु और निरोगी रहने के लिए रोगी को इस दिन औषधि, तेल, आहार दान करना चाहिए। भारत में कई स्थानों पर इस दिन पतंग उड़ाने की भी प्रथा चली आ रही है। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी को दान करना और खिचड़ी खाने का भी बहुत महत्व है। खासकर यूपी बिहार में इस दिन खिचड़ी जरूर बनती है, खिचड़ी जरूर खाया जाता है और इस पर्व को वहाँ पे खिचड़ी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, मैंने अपने इस वीडियो में कोशिश की है कि मैं आपको मकर संक्रांति से संबंधित संपूर्ण जानकारी दे सकूं।
अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for now, bye bye.